हेलो स्टुडेंट आज होगा हिंदी डिक्रेसर नमबर सेवें जो एक्टी बढ़ पर मेरके गति से लिखाए जाएगी इसके लिए पहले हम लिखेंगे और लाइन है ना और लिखने कि आपता है कि आपको लिखने में सूधा होगी और गति बढ़ेगी इसे बढ़े बढ़े नशना जो एक साथ लिखने वारे बढ़ें उसको हम एक साथ कैसे लिखनी जैसे बड़ा बढ़े समझ लेना चाहिए इसे लिखने के लिए को छोटा करने लिखना है इसके लिए पहले आप लोग लिखें अट्राइन में जिस समस्याा है तो समस्या हम इस तर से यार किया है और युक्त समय सियो हो रहे है तो क्या करें है लास्त मिले मिल दिने से पूरलर का समस्याव। जिस दस्याप याद के हैं गाय केसी याद के हैं इस तार से टेन गाय गवा ज़दी हमको गाये इस दस्याप के हैं लेकिन ज़दी गायें लिखना है पत्या करें जब फुलर हो गया तो तो यहां पर बनता है तो आपका लास्ट मिन बिन्दु लगाते हैं तो गाये इससी तरह हां समस्या समस्या से समस्या वहां तो बिन्दु लागे पुलरा बनाएंगे और हमें लिखना है अधोनी की करन तो हम देखेंगा को पूरा नीः जी में घुनाव है तो चुनाव को करें या में टाज इसको कार देने हैं लेकिन यहां प्रकिया है आंस चुनाबों यानि जो पर दाए खना है यानि पारतीय कम्रेस हमें हमें साथ लिखना है दिखेंगे अप्रपिये हमें कि काड्समुति लिखना रो लिखना कारभ समीति आदास वाध है कि मैं समाझता हूं कि यह साबाद है जो बारगार आता है बहुत इम्पोर्टन वर्ण है मैं समझता हूं की हमेसा आते राता है और जो चार वर्ण है मैं समझता हूं की चारों हमेसा साथ मही आता है यह कि आपको मैं समजती कर से तब क्या करें यहां पर लाप्र मिंदू तो देंगे फार्टप्लेश पर यह कब दो गया मैं समझति हूं कि समझ लेना चाहिए यह तीनों बड़ है एक दो तीन इसे साथ हम लिखने के लिए हम क्या करें ही कि साम लेना चाहिए कि समझ लेना चाहिए कि आनुशासन हिंगता है इसको हम लिखेंगे आउतलैन में आनुसासन हिंता के लिखिया करें इसको हासे कार देंगे है हिंता होगया है विद्रो लिखना है तो विद्रो ठीक है इसका से पहले आप लिखेंगे लिखेंगे तो आपको करने चाहिए साथ में लिखेंगे का नी चाहिए क्या हो गया कर चाहिए हमको क्या करने चाहिए निये क्या करेंगे कि करता है कि ऐघर है अब यहां हम पक्राइब कई यह सब बढ़ है जी सबशनके आंट में ताहिये ताहिये ताथ factory प्रदेट्रे 세상े लगा रहे तो उसके साथ में भी एंजे projet रूंस को साथ में लिखा आता है अब इसको लिखेंगे काति है की यादि तीनों को साथ में जोड़ना तो देखेंगे बहुत सिंबर सा होगा च्छेटा च्छोटा सा बनेगा कि यह क्या लिखें काता है की हुआ लेकिन हमको कहती है कि इसके यह क्या करेंगे ठर्क प्लेश्पर विद्णु देंगे कहती के लिए क्या जाएगा यह दोन बढ़ जब यागा तो साथ में जाएगा तो मिश्कर इसका किया या किया है इसे में जाएगा मंत्री महुदर है मागों बड़ा करें तर तर कर नियाओ आग्या मंत्री इआ का कमेला लाल देनीक द्रयों مपाने 7 इसको लिखेंगे रेस्ट हाउस कचारी है तो कचार भारी तासिल दार भरस्टा चार लिखेंगे तेसी तास लिखेंगे भरस्टा चार किया जाता है जाता है तो राजस्थान राजस्थान बले हैं इस तर से राजस्थान ठीक है तो इस तर से सबसे पहले हम आउट राएंब का पर्योकर है आप टाइम से समझेंगे उसके बाद हम अस्पीर दिमिलिक सरते हैं इसमें हमें अस्पीर लाने में कोई टाइम और कोई समय नहीं लगेगी पहले इसे आउटर लिख लीजिए रड़ी अस्टार्ट ध्यच महोदय राज अस्थार में जनता को बड़ी कठनाई है वहां सूखा पड़ा हुआ है मवेशी मर रहे हैं ऐसे जो अस्थार है वहां आपको कदम उठाने चाहिए वहां लोगों को तथा मवेशियों को खाने के लिए देना चाहिए उनकी सहायता करनी चाहिए अगर आपने सहरों का ही ध्यान रखा और दिहातों की समस्या उबा किसान की समस्या को हल नहीं किया तो भविस में बड़ा संकट पैदा हो सकता है जब मैं अपने छेत में कार्ण करने के लिए जाती हूँ तो जिन लोगोंने बोट दिया होता है और जिन होने नहीं भी दिया होता है उवे भी सिकायत करते हैं कि जब बोट का समय आता है तब तो आप कहती हैं कि लगान माफ होगा गल्ला संस्ता होगा गाई भैंस के लिए घास का परवंध होगा लेकिन हो तो कुछ भी नहीं रहा है अंग्रेजों से जब हमने राज प्राप्त किया था उस समय नारा लगाते थे कि लगान माफ होगा नहरें खोदी जाएंगी गाई भैंस के लिए घास का इंतजाम किया जाएगा लेकिन कुछ नहीं हुआ लगान भी दुगना बढ़ गया है जनता में इन सब बातों को लेकर बड़ा असंतोस है हमारे मंत्री महोदे जब जीले का या प्रांत का दौरा करने जाते हैं तो रेस्ट होस में जाकर ठहरते हैं दिहातों में जाएं तो उनको असली हालत का पता चले लेकिन उवे तो रेस्ट होस में जाकर ठहरते हैं ताकि कहीं उनको लू न लग जाए इसलिए मैं निवेदन करती हूँ कि उनको गाओं में जाना चाहिए वहां जाकर उनको किसान की कठिनाई को समझना चाहिए उनकी कठिनाई को दूर करना चाहिए किसान इस समय बड़े भैवित हैं उनकी तरफ बहुत सा रूपिया पड़ा हुआ है तकावी का बीज का लगान का बैल का इत्यादी कलेक्टर या तरहसिलदार को उनको आज बहुत परिसान कर रहे हैं उसके बैल निलाम किये जा रहे हैं जमीन निलाम की जा रही है उसको कचहरी में ले जाते हैं और पटवारी तहसिलदार किसानों को जिस तरह से परिसान करते हैं उसका लेखा मैं नहीं दे सकती हूँ उसका मैं बरनन नहीं कर सकती हूँ आज भरस्टा चार का ही बोल वाला है जब तक 500 रुपया या 300 रुपया या 200 रुपया लेख पाल को या पटवारी को न मिले तब तक खाते में से नंबर उवेलो नहीं निकालते हैं कचहरी में उन्हें परिसान किया जाता है और उबे सब जगर परिसान होते हैं